हेलो साथियों, हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक बार पुनः आप लोग के साथ मैं जुड़ चुका हूं। मेरे प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे BTSC ANM के रिगार्डिंग। BTSC ANM में अब काउंसलिंग की प्रक्रिया होने वाली है, तो इस बीच आप बहुत ही ज़्यादा कमेंट कर रहे थे कि सर काउंसलिंग का लिस्ट कब जारी होगा, किस डेट में, कंफर्म डेट बताइए। दूसरी बात, जो सबसे ज़्यादा कमेंट आया है अभी तक, सबसे ज़्यादा बार आप लोग पूछ चुके हैं, इसलिए मैं एक बार पुनः इस पॉइंट को क्लियर कर देता हूं। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं कि काउंसलिंग का लिस्ट कब आएगा और जाति प्रमाण पत्र, साथ ही NCL प्रमाण पत्र, ये दोनों डॉक्यूमेंट क्या नया लगेगा या पुराना, इन दोनों पॉइंट को क्लियर करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, प्रत्येक दिन की तरह आज भी वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा, नहीं तो एक छोटी सी भी पॉइंट अगर बीच से छूट जाते हैं तो आपको पूछना पड़ सकता है। इसलिए सात आठ मिनट टाइम लगे तो लगे, लेकिन पूरे कंटिन्यू वीडियो को देखिए। साथ ही अगर आप लोग नहीं हो, चैनल पर पहली बार आए हैं तो बिल्कुल रूप से सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि हमें थोड़ा सपोर्ट मिल जाएंगे आपके माध्यम से, और आपके लिए नया नया वीडियो जो बनाऊंगा तो सबसे पहले आपके पास तक पहुंचेगा, क्योंकि बिहार स्वास्थ्य विभाग से रिलेटेड हर एक जानकारी आपके पास हम पहुंचाते रहते हैं। तो चलिए विदाउट विलंब किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले काउंसलिंग को डेट हम लोग जानकारी ले लेते हैं, फिर आगे करेंगे और वीडियो को। काउंसलिंग के डेट की बात करेंगे तो काउंसलिंग का डेट कोई कंफर्म नहीं है। जैसे कि आपने बीटीएससी के नोटिफिकेशन के अनुसार एक बार देखिए मार्च के थर्ड वीक, फिर दूसरी बार नोटिस निकला था तो मार्च का अंतिम में, लेकिन हमने आपको जानकारी दिए थे कि ये थर्ड वीक अंतिम नहीं होकर के आपको 5 मार्च के बाद ही काउंसलिंग शुरू होंगे। इस बात को हमने आपको जानकारी दी है। तो पाँच सॉरी पाँच मार्च नहीं, पाँच अप्रैल, पाँच अप्रैल वहाँ पर होगा, पाँच अप्रैल के बाद बोले थे, तो पाँच अप्रैल के बाद काउंसलिंग आप लोग को बिल्कुल रूप से शुरू हो जाएंगे। लेकिन काउंसलिंग से दो तीन दिन पहले आपको काउंसलिंग लिस्ट जारी किए जाएंगे। जब काउंसलिंग लिस्ट जारी किए जाएंगे उसके बाद दो तीन रोज चार रोज बाद आप लोग के काउंसलिंग शुरू होंगे। तो यहाँ पर काउंसलिंग लिस्ट कब जारी होगा, देखिए काउंसलिंग लिस्ट आप लोगों का कभी भी जारी हो सकता है, उसके लिए कोई डेट फिक्स नहीं है। आज हो, कल हो, परसों हो, दस दिन बाद हो, पंद्रह दिन बाद हो, कभी भी किसी भी वक्त आपका काउंसलिंग का लिस्ट जारी हो सकते हैं और पूरा डिटेल्स उसमें लिखा रहेगा, कहाँ पर काउंसलिंग जाना है वो तो जानकारी पहले बता भी दिए हैं, और किस टाइम में जाना है, किस डेट में जाना है, पूरी जानकारी लिखा रहेगा। तो किसी भी वक्त जारी हो सकते हैं। आप लोग लगातार वेबसाइट को देखते रहिए या फिर चैनल पर बने रहे तो चैनल के माध्यम से भी हम आपको जानकारी पहुंचा देंगे कि लिस्ट आ चुका है, इस तरह से आप लोग को नाम देख लेना है, इस तरह से आपको अपना रिजल्ट चेक कर लेना है। तो इसके लिए आप लोग चैनल के बने रहेंगे, सब्सक्राइब किए रहेंगे तो इधर से भी हम आपको जानकारी अपलोड करेंगे वीडियो, तो आप देख पाएंगे। तो काउंसलिंग के रिगार्डिंग अब आपको जानकारी कंप्लीट हो गया। चलिए अब हम लोग जाति प्रमाण पत्र और NCL के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं।
जाति प्रमाण पत्र क्या होता है कि एससी और एसटी कैंडिडेट जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के अंतर्गत जो कैंडिडेट आते होंगे एससी और एसटी के अंतर्गत, उन सारे कैंडिडेटों को जाति प्रमाण पत्र पिता के नाम से होना चाहिए उन सारे कैंडिडेटों को। और NCL प्रमाण पत्र बात करेंगे, नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र, क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र जिसे हिंदी में कहते हो, तो ईबीसी कैटेगरी और बीसी कैटेगरी के जो भी कैंडिडेट हैं उसे NCL प्रमाण पत्र की यहाँ पर जरूरत पड़ेगा। और जो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं या फिर जो यहाँ पर अदर सर्टिफिकेट की बात करेंगे तो वो सारे जो कैंडिडेट हैं उनके लिए जो डॉक्यूमेंट है वो वही डॉक्यूमेंट लगेगा जो आपने ऑनलाइन टाइम में करने के वक्त दिया था। जो ऑनलाइन टाइम में दिए थे वही डॉक्यूमेंट लगेगा। साथ ही दोस्तों हम आपको ऑफिशियल नोटिस पर लेकर के चलते हैं और वहां से भी आपको पूरा प्रूफ दिखा देते हैं कि डिपार्टमेंट किस डेट में जाति प्रमाण पत्र मांगता है, उससे आप लोग को यहाँ पर कंफर्म हो जाएंगे। सीधा साधा भाषा में अगर आप लोग समझिएगा तो नया डॉक्यूमेंट बनाने की जरूरत नहीं है, पहले ऑफिशियल नोटिस देख लीजिए जिससे कि और भी जानकारी यहाँ से क्लियर होगा। साथियों हम आ चुके हैं स्क्रीन पर और आप लोग देख पा रहे होंगे ऑफिशियल नोटिस। ये बीटीएससी की तरफ से ऑफिशियल नोटिस विज्ञापन संख्या सात दो हज़ार बाईस जारी किए गए हैं। इस नोटिस में स्पष्ट लिखा हुआ कि कौन से डेट में जाति प्रमाण पत्र, NCL और आपकी आवासीय प्रमाण पत्र होना चाहिए। वैकेंसी डिटेल्स वगैरह बताने की तो जरूरत नहीं है, सारे कैंडिडेट देखे ही होंगे। कल भी मैंने बताया हूँ किस कैटेगरी में कितने कैंडिडेट हैं और कितने काउंसलिंग में यहाँ पर बुलाए जाएंगे। जो मेन पॉइंट आप लोग के लिए है कि इस डेट का NCL होना चाहिए, जाति प्रमाण पत्र और आवासीय प्रमाण पत्र होना चाहिए, वो चीज़ आपको जानना जरूरी है। तो चलिए हम आपको डायरेक्ट वही पॉइंट पर लेकर चलते हैं। साथियों यहाँ पर अगर आप लोग आइएगा नीचे में तो आपको पूरी जानकारी यहाँ से कंप्लीट मिल जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये पूरी जानकारी यहाँ पर लिखा हुआ है। अगर आप लोग आएंगे इसी जानकारी पर, इसी विज्ञापन में, तो सीरियल नंबर नौ पर जब आइएगा तो आप यहाँ पर स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। यहाँ पर क्या-क्या लिखा गया है आप लोग देखिएगा कि योग्यता संबंधी सभी प्रमाण पत्र, योग्यता संबंधी सभी प्रमाण पत्र यथा यानी कि जैसे शैक्षणिक प्रमाण पत्र, शैक्षणिक प्रमाण पत्र में आपका हो गया एएनएम का सर्टिफिकेट, मार्कशीट, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, टेंथ का, ट्वेल्थ का, ये हो गया शैक्षणिक प्रमाण पत्र। साथ ही बिहार परिचारिका निबंधन परिषद का निबंधन प्रमाण पत्र, अभी नाम इसका नहीं लिया हूँ। उसके साथ ही आरक्षण हेतु निर्गत प्रमाण पत्र, तो ये शैक्षणिक प्रमाण पत्र आपने देख लिया। उसके बाद आरक्षण हेतु जो निर्गत प्रमाण पत्र, जैसे कि आपको जाति प्रमाण पत्र ही आपका आरक्षण का निर्धारण करता है या फिर NCL प्रमाण पत्र होते हैं। साथ ही आपका जो आवासीय प्रमाण पत्र है जो बिहार राज्य में रहने का आरक्षण देता है, तो वो दोनों डॉक्यूमेंट का बात हो गया आरक्षण निर्गत प्रमाण पत्र, आरक्षण हेतु निर्गत प्रमाण पत्र। तो यहाँ पर आपने समझ गया। साथ ही कार्य अनुभव हेतु निर्गत प्रमाण पत्र यानी कि एक्सपीरियंस का भी वही मान्य होंगे जिसका उल्लेख उम्मीदवार ने अपने मूल आवेदन आवेदन में किया हो, उक्त सभी प्रमाण पत्रों की, यहाँ से ध्यान देंगे, उक्त सभी प्रमाण पत्रों की निर्गत होने की तिथि एक नौ दो हज़ार बाईस के पूर्व का होना आवश्यक है। यानी कि आपने यहाँ पर देख लिया क्या लिखा हुआ है, फिर से यहाँ पर देख लेते हैं। योग्यता संबंधी सभी प्रमाण पत्र जैसे कि शैक्षणिक प्रमाण पत्र, बिहार परिचारिका निबंधन परिमाण निबंधन परिषद का निबंधन प्रमाण पत्र यानी कि रजिस्ट्रेशन का बात हो गया, और यहाँ पर है आरक्षण का आरक्षण प्रमाण पत्र यानी कि जाति आवासीय का बात हो गया, कार्य अनुभव यानी कि एक्सपीरियंस का प्रमाण पत्र हो गया। इन सारे वही डॉक्यूमेंट लगेगा जो आपने ऑनलाइन करने टाइम, यहाँ देखिए आपने मूल आवेदन मूल ऑनलाइन आवेदन पत्र में किया है, यानी कि जो ऑनलाइन आवेदन में किया है वही डॉक्यूमेंट आपको देना है। उक्त सभी प्रमाण पत्रों की निर्गत होने की तिथि एक नौ दो हज़ार बाईस के पूर्व का होना चाहिए। यानी आपने समझ गए होंगे कि एक नौ दो हज़ार बाईस से पहले जो जो डॉक्यूमेंट आपने बना लिए हैं वही डॉक्यूमेंट आप लोग को मान्य होगा और वही डॉक्यूमेंट आप लोग ऑनलाइन करने टाइम में दिए होंगे और वही डॉक्यूमेंट आप लोग को मान्य होंगे। यानी कि यहाँ पर स्पष्ट क्लियर हो गया, ऑनलाइन टाइम में जो डॉक्यूमेंट दिए थे वही डॉक्यूमेंट लगेगा और वो डॉक्यूमेंट एक नौ दो हज़ार बाईस से पहले का बना होना जरूरी है। तो आप NCL आवासीय और भी शैक्षणिक योग्यता के संबंधित प्रमाण पत्र समझ गए होंगे, इस डेट से पहले का बना होना जरूरी है तो ही आप लोग को मान्य होंगे। चलिए उम्मीद करता हूं कि समझे होंगे, वीडियो को और भी आगे करता हूं। तो आपने ऑफिशियल डिटेल्स जानकारी देख लिया कि आपका जो डॉक्यूमेंट है ऑनलाइन करने से पहले का होना चाहिए, जो उसका यहाँ पर ऑनलाइन करने का जो डेट था उस डेट से पहले का होना चाहिए, तो आप लोग को मान्य होंगे। और ऑनलाइन करने टाइम में जो डॉक्यूमेंट लगाए हैं सेम टू सेम वही डॉक्यूमेंट मांगा गया है, तो नया बनाने की कोई ज़रूरत यहाँ पर नहीं है, आप लोग समझ गए होंगे। फिर भी अगर आपकी इच्छा होता है, आपका मन होता है कि मैं नया डॉक्यूमेंट बना लेता हूँ, मैं नया जाति प्रमाण पत्र और आवासीय प्रमाण पत्र और NCL प्रमाण पत्र नया बना लेते हैं, तो अगर आप लोग को बनाने की इच्छा है तो बना लीजिए, बना के रखने में कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग बना सकती हो, उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छी बात है नया रहेगा तो। लेकिन काउंसलिंग टाइम में आपको देख ही लिए डॉक्यूमेंट कौन सा मांगा है, ऑनलाइन करने वक्त जो आपने दिए थे वही डॉक्यूमेंट। तो अब आप लोग इस पॉइंट को लेकर के ज़्यादा परेशान नहीं होंगे, ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं होंगे, आपके माइंड की कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा कि कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाली है। चलिए वीडियो को समाप्त करता हूँ। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा, जिससे हम आपकी समस्या पर वीडियो बना सकूँ। और साथ ही दोस्तों चैनल पर आप लोग आते हो सब्सक्राइब नहीं करते हो, प्रत्येक दिन बोल रहा हूँ, कृपया थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिए, थोड़ा सा लाइक कर दीजिए, मुझे भी अच्छा लगता है आपकी सपोर्ट मिलता है तो। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। जैसे काउंसलिंग लिस्ट आएगा तुरंत वीडियो बनाकर डालूंगा, इसके लिए आप लोग परेशान मत होइए, बहुत ही जल्दी आने वाली है, किसी भी वक्त जारी हो सकते हैं। Thank you.